अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं मैं आप लोगों के लिए सऊदी अरब की बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर। लेकिन दोस्तों सऊदी अरब की इंपॉर्टेंट अपडेट्स में आगे बढ़ने से पहले एक अपडेट उन लोगों के लिए है जो लोग सऊदी अरब नए वीज़ा पर आना चाहते हैं। तो जैसा कि आपको मालूम होगा या फिर आपके एजेंट ने आप लोगों को बताया होगा कि 22 अगस्त 2022 के बाद में अब आपको अगर आप नया वीज़ा स्टाम्प करवाते हैं तो वहाँ पर आपको PCC CERTIFICATE की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि police clearance certificate की ज़रूरत पड़ेगी। तो अगर आप लोग pcc के बारे में और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, जैसे कि इसको अप्लाई कैसे करते हैं, इसको बनने में कितना समय लगता है, तो इस पर मैंने सिंपली दो डेडिकेटेड वीडियोज़ अलग से बनाई हैं जिनमें मैंने सिर्फ इसी टॉपिक को कवर किया है। और ये दोनों वीडियोज़ आप लोगों के जितने भी डाउट्स हैं pcc को लेकर सारे के सारे डाउट्स क्लियर कर देंगी। तो वीडियो को देखने के लिए आप मेरे चैनल पर जाइए, वहां पर आपको दोनों वीडियोस मिल जाएंगी। अन्यथा मैं दोनों वीडियोस का लिंक इस वीडियो के लास्ट में दे दूंगा। एक वीडियो आपको यहां पर मिल जाएगी और एक वीडियो आपको यहां पर मिल जाएगी। अब बढ़ते हैं सऊदी अरब की पहली अपडेट की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहली अपडेट सऊदी अरब की ministry of human resource and social development की तरफ से। सऊदी अरब की ministry of human resource and social development ने आज पांच ऐसे पॉइंट्स को एकदम क्लियर कर दिया है जो कि अगर आप सऊदी अरब में एक वर्कर की जॉब करते हैं तो आपके मन में कभी ना कभी जरूर आए होंगे। तो दोस्तों वो पॉइंट इतने इंपॉर्टेंट है कि आपको जानना बहुत ही जरूरी है। तो बढ़ते हैं सबसे पहले पॉइंट की तरफ। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में ministry of human resource and social development ने बताया है कि कोई भी कंपनी अपने एम्प्लॉई को अगर उसने सिक लीव ले रखी है तो 120 दिन के अंदर अगर वो छुट्टी रहता है तो उसको उसके वर्क से डिसमिस नहीं कर सकता। अगर आप इसे आसान भाषा में समझे तो जैसे कि मान लीजिए अगर कोई कंपनी में आप जॉब करते हैं, वहाँ पर आपने सिक लीव लगा रखी है कि मैं बीमार हूँ, तो अगर आप 120 दिन यानी कि लगभग 4 महीने तक कंपनी में नहीं जाते हैं फिर भी आपकी कंपनी आपको आपके काम से डिसमिस नहीं कर सकती, आपको हटा नहीं सकती। अगर वो ऐसा करती है तो वहाँ पर वो सऊदी अरब का जो लेबर लॉ है उसका उल्लंघन कर रही है। 120 दिन पूरे होने के बाद में अगर आप फिर भी नहीं जाते हैं तो वहाँ पर जो फैसला लिया जाएगा वो उस कंपनी या फिर उस कफिल के हक में जाएगा। इसके अलावा दोस्तों मिनिस्ट्री ने अगले पॉइंट में बताया है कि कोई भी कंपनी अपने एम्प्लॉय को अनपेड लीव लेने के लिए फोर्स नहीं कर सकती, यानी कि अगर आपकी कंपनी आपको कहती है कि आप छुट्टी ले लीजिए, आपसे ज़बरदस्ती करती है और वहाँ पर आपको कुछ पैसा भी नहीं दे रही, तो इस केस में वो कंपनी ऐसा नहीं कर सकती है। अगर कंपनी आपसे कहती है कि आप छुट्टी ले लीजिए तो उसके बदले में आपको पैसा देना पड़ेगा, यानी कि आपको पेड लीव देनी पड़ेगी। इसके अलावा दोस्तों मिनिस्ट्री ने अगले पॉइंट में बताया है कि कोई भी कंपनी आपके एब्सेंट होने के कारण आपको तब तक डिसमिस नहीं कर सकती जब तक कि आप परमिटेड पीरियड के अंदर हैं, यानी कि आपके कॉन्ट्रैक्ट पर जितना समय दिया गया है उस समय के अंदर जब तक आप एब्सेंट रहते हैं तब तक कि आपकी कंपनी आपको सस्पेंड नहीं कर सकती है आपके काम से। लेकिन अगर आप अपने कॉन्ट्रैक्ट के खिलाफ जाते हैं तो वहां पर कंपनी आपको आपके काम से सस्पेंड कर सकती है। इसके अलावा दोस्तों मिनिस्ट्री ने अगले पॉइंट में बताया है कि बिना एम्प्लॉय की मर्जी की, यानी बिना नौकर के मर्जी के ओवर टाइम करने के लिए उसको किसी भी तरीके से फोर्स नहीं किया जा सकता। और लास्ट पॉइंट में मिनिस्ट्री ने यह बताया है कि बिना वर्कर की इजाजत के उसके सैलरी या फिर उसके खाने का जो पैसा होता है उसमें से किसी भी तरह की कटौती नहीं की जा सकती। इसके अलावा दोस्तों अगली अपडेट सऊदी अरब के लेबर लॉ की तरफ से। मिनिस्ट्री ने बताया है कि एक नॉन सऊदी वर्कर यानी कि एक अजनबी अपने कफिल को छोड़कर या फिर अपने कफिल के अलावा किसी दूसरी जगह पर काम नहीं कर सकता।
अगर वो ऐसा करता है तो वो सऊदी अरब के लेबर लॉ के आर्टिकल नंबर 39 का उल्लंघन कर रहा है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि ये बात सिर्फ अजनबियों के लिए की गई, क्योंकि सऊदियों के लिए यहाँ पर बताया गया है कि कोई भी सऊदी एक से दूसरी जगह काम कर सकता है और अगर उसको ज़रूरत पड़े तो वहाँ पर एक से दो से तीन जगह भी काम कर सकता है, उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके अलावा दोस्तों अगली अपडेट सऊदी अरब के नेशनल डे को लेकर, जैसा कि आपको मालूम है कि हर साल तेईस सितंबर को सऊदी अरब का नेशनल डे मनाया जाता है। तो यहाँ पर ministry of human resource and social development ने बताया है कि तेईस सितंबर वाले दिन जो भी वर्कर अपनी कंपनी में काम करने के लिए असाइन किए जाते हैं तो वहाँ पर उनका आज का जो पूरा दिन है, यानी कि तेईस सितंबर वाला पूरा दिन ओवर टाइम में काउंट किया जाएगा। यानी कि जो आपकी एक्चुअल सैलरी है उसका एक घंटा प्लस आपकी जो बेसिक सैलरी है उसका 50 परसेंट आज के दिन के लिए आपको पे किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर मिनिस्ट्री ने एक शर्त भी रखी है, ये सब चीज़ें आपको पे तभी की जाएंगी जब आपके पास असाइनमेंट का एक लेटर होगा जो कि रिटर्न में होना चाहिए, जो आपकी कंपनी की तरफ से आएगा जब आपको इस दिन के लिए काम करने के लिए बुलाया जाएगा। अलावा दोस्तों अगली अपडेट सऊदी अरब के कंज्यूमर प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट की तरफ से। डिपार्टमेंट ने कहा है कि सऊदी अरब में किसी भी स्कूल को इस चीज़ का राइट नहीं है कि वो किसी भी स्टूडेंट या फिर किसी भी स्टूडेंट के पेरेंट को एक ही स्टोर में या फिर स्कूल के ही स्टोर में ड्रेस या यूनिफॉर्म खरीदने के लिए फोर्स कर सके। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इंडिया में बिल्कुल इसका उल्टा होता है, बाकी आप समझ गए होंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट का सेक्शन खुला हुआ है।